स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल पर। तो आज क्लास बारह के जीव विज्ञान अभ्यास दो, अभ्यास का नाम है पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन में आज हम लोग पढ़ेंगे परपरागण से लाभ क्या है और परपरागण से हानियाँ क्या है और परपरागण और स्वपरागण में अंतर क्या है, आज इस वीडियो में बताया जाएगा। तो आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा, जिससे एक अच्छे से नोट्स आपका बनता रहे। तो आप सभी विद्यार्थी पहले हेडिंग को नोट कर लीजिए कि परपरागण के लाभ, मतलब परपरागण से लाभ क्या है। तो परपरागण से लाभ जो है निम्न है। पहला लाभ क्या है, परपरागण से नई जातियां उत्पन्न होती हैं। मतलब परपरागण से जो पौधों में जो नई जातियां क्या होती हैं, उत्पन्न होती हैं। दूसरा जो है इसका लाभ है कि परपरागण द्वारा रोग अवरोधक जातियां तैयार की जा सकती है। मतलब परपरागण के द्वारा जो रोग अवरोधक जातियां जो हैं तैयार किया जा सकता है। तो दूसरा जो लाभ आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तीसरा लाभ है परपरागण के फलस्वरूप बने बीज संख्या में अधिक और स्वस्थ होते हैं। मतलब परपरागण से फलस्वरूप जो बने जो बीज होते हैं उनकी संख्या क्या होती है, अधिक होती हैं और वह क्या होते हैं, स्वस्थ होते हैं। और चौथा जो इसका जो विशेषता है, परपरागण से खराब लक्षण बाहर हो जाते हैं। तो परपरागण से जो खराब लक्षण होते हैं पौधों के अंदर वह क्या होते हैं, बाहर हो जाते हैं। तो परपरागण से लाभ जो है आपको चार बताया गया। ये चारों लाभ अपने कॉपी में नोट कर लीजिए, इसे दो बार पढ़ लीजिए, आपको यह लाभ क्या होगा, याद हो जाएगा। अब हम लोग पढ़ेंगे परपरागण से हानियाँ। क्या हानियाँ हैं, तो इसका हानियाँ जो है निम्न हैं। पहला क्या है, इसमें परागकण अधिक संख्या में बनते हैं और व्यर्थ होते हैं। मतलब जो परपरागण में जो परागकण होते हैं वह अधिक संख्या में बनते हैं, लेकिन क्या हो जाते हैं, वह व्यर्थ हो जाते हैं, मतलब वह खराब हो जाते हैं। दूसरा जो होता है उनसे हानियाँ, पादपों का पर गंध और मकरकंद बनाने के लिए बहुत अधिक ऊर्जा व्यय करनी पड़ती है। तो दूसरा जो हानियाँ हैं, पादपों के जो परागकण गंध और मकरकंद बनाने के लिए बहुत अधिक क्या होता है, ऊर्जा को व्यय करना पड़ता है। तो परपरागण के दो हानियाँ हो गया। अब तीसरा हानियाँ क्या है, तो तीसरा हानियाँ है कि परपरागण के लिए पादपों के पादपों को विभिन्न युक्तियाँ जैसे कीट, वायु, जल, पक्षी आदि पर निर्भर रहना होता है। पर परागण के जो पादप होते हैं, पौधे होते हैं, उसमें युक्तियाँ जैसे कीट है, वायु है, जल है, पंछी है आदि पर क्या होते हैं, निर्भर होता है। क्योंकि कल के वीडियो में बताया गया कि पर परागण के कितनी विधियाँ होती हैं, तो पर परागण की विधियाँ जो है तीन हैं। क्या है, वायु द्वारा, जंतु द्वारा, जल द्वारा परागण होता है। तो यहाँ पर जो पादप होंगे, पर परागण में जो पौधे होते हैं उसमें कीट, वायु, जल, पंछी पर क्या रहते हैं, निर्भर होते रहते हैं। पांचवा जो हानियाँ हैं, अगला जो हानियाँ है, यह आर्थिक दृष्टिकोण से पौधों के लिए नहीं होता है। मतलब ये आर्थिक दृष्टिकोण मतलब पैसे के रूप में अगर देखा जाए तो यह पौधों के लिए क्या है, नहीं होता है। आर्थिक का मतलब होता है व्यय, मतलब पैसे की बात यहाँ पर है, तो यह आर्थिक दृष्टिकोण से पौधों के लिए नहीं होता है। पांचवा है, इसमें किसी जात के अच्छे लक्षण धीरे-धीरे हल्के हो जाते हैं। तो इसमें टोटल पांच जो है हानियां हैं। इस हानियां को आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में नोट कर लीजिए और इसे दो बार पढ़ लीजिए, आपको पर परागण की हानियां जो है आपको याद हो जाएगा। तो पर परागण से लाभ और पर परागण से हानियां आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग सीखेंगे पर परागण तथा स्वपरागण में अंतर क्या। तो अब यहाँ पे आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में हेडिंग नोट कर लीजिए कि पर परागण तथा स्वपरागण में अंतर, और दो कॉलम बना लीजिए और एक कॉलम लिखिए पर परागण और दूसरा कॉलम लिखिए स्वपरागण। बहुत ही आसान अंतर है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। पहला अंतर होगा, एक पुष्प के परागकण उसी जाति के दूसरे पादप के पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचने की क्रिया है। मतलब पर परागण जो होता है वह एक पुष्प के जो परागकण होते हैं उसी जाति के दूसरे पादप मतलब दूसरे पौधे पे के पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचने की क्रिया होता है। और यह जो होता है स्वपरागण जो होता है, एक पुष्प के परागकण के उसी पुष्प के, ध्यान दीजिएगा, उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचने की क्रिया है। यह क्या है? उसी जात के दूसरे पादप, यह दूसरे पादप के पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचने की क्रिया है। और यह जो है कि एक पुष्प के परागण जो उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचने की क्रिया है। दूसरा जो है इसका अंतर है, प्रायः पुष्प एक लिंगी होते हैं, मतलब पर परागण में जो होते हैं प्रायः जो पुष्प होते हैं वह क्या होते हैं? एक लिंगी होते हैं। और इसमें जो होता है, इसमें पुष्प जो होते हैं द्विलिंगी होते हैं। तो समझ में आ गया होगा दूसरा अंतर। दूसरा अंतर क्या है कि इसमें जो पुष्प होंगे वह एक लिंगी होंगे और इसमें जो पुष्प होते हैं वह क्या होते हैं? द्विलिंगी होते हैं। अब तीसरा अंतर क्या है, इसमें पुष्प सुगंधित एवं रंगीन होते हैं, मतलब परपरागण में जो पुष्प होते हैं वह सुगंधित होते हैं और रंगीन होते हैं। और इसमें जो होते हैं पुष्प जो होते हैं सुगंधित एवं रंगहीन होते हैं। इसमें रंगीन होते हैं तो इसमें क्या है? रंगहीन होते हैं। तो कितना आसान अंतर है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है अंतर पे, आपको अंतर याद हो जाएगा। और पांच चौथा अंतर आप समझेंगे, इसमें माध्यम की आवश्यकता होती है, मतलब परपरागण में माध्यम की आवश्यकता पड़ती है और स्वपरागण में माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। और इसमें माध्यम और इसमें माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। तो आपको चार अंतर आसान अंतर बताया गया, जिससे आप यह अंतर आसान विधि से आप याद कर लें। तो यह अंतर को आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में नोट करिए और दो बार पढ़िए, अंतर आपको अच्छे से क्या होगा, याद हो जाएगा। बहुत ही आसान अंतर समझेंगे। थैलीकरण क्या है, तो थैलीकरण के द्वारा वर्तिकाग्र को ढक दिया जाता है। जो थैलीकरण के द्वारा जो वर्तिकाग्र होते हैं उसे क्या किया जाता है, ढक दिया जाता है, जिसकी वजह से परागकण वर्तिकाग्र पर नहीं पहुंचते हैं। इस क्रिया को थैलीकरण कहते हैं। तो थैलीकरण के द्वारा जो वर्तिकाग्र को ढक देते हैं, जिसके वजह से जो परागकण होते हैं वह वर्तिकाग्र पर नहीं पहुंचते हैं, इस क्रिया को क्या कहते हैं, थैलीकरण कहते हैं। तो आप सभी विद्यार्थी जो आपको बताया जा रहा है आप लोग को अच्छे से समझ में आ जा रहा होगा, नहीं समझ में आ रहा होगा तो आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा और आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में इसे जरूर नोट कीजिए, दो बार पढ़िए, आपको अच्छे से परिभाषा याद हो जाएगा।
तो आज का जो पढ़ाई हुआ है परपरागण और परपरागण से लाभ हानियाँ और स्वपरागण और परपरागण में अंतर आज बताया गया। तो आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में नोट कर लिए होंगे। तो आज का जो वीडियो है इतना ही रहेगा। अब कल के वीडियो में आगे जो हम लोग पढ़ेंगे निषेचन क्या है, निषेचन कितनी विधियां से होता है, वह कल के वीडियो में बताया जाएगा। तो यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन घंटी का जो ऑप्शन होता है उसे आप ओके कर लीजिए, जिससे कोई भी वीडियो को अपलोड किया जाए तो उसका मैसेज तुरंत आपके पास पहुंच जाए।